गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. जो back pain है is a very common problem. जो back pain है बाई एंड लार्ज ऐसा माना जाता है कि इन द लाइफ टाइम 10 में से 8 लोगों को कभी न कभी होता है। इसका मतलब यह है कि जो पॉपुलेशन है उसमें से 80% लोगों को इन देयर लाइफ टाइम कभी ना कभी back pain होगा, जो अपने आप ठीक होगा, ओटीसी मेडिसिन से ठीक होगा या डॉक्टर की मदद लेनी पड़ेगी। इसका मतलब यह है कि back pain is a very common problem. तो back pain से कैसे छुटकारा पाया जाए, रिलीफ कैसे पाई जाए, तो आज मैं बात करूंगा इस बारे में कि व्हाट आर द वेज जो back pain को रिलीफ करने के लिए हम अडॉप्ट कर सकते हैं। नंबर वन, आपको अपनी स्लीपिंग पोजीशन पर ध्यान देने की जरूरत है। आप अगर ठीक से नहीं सोएंगे तो back pain इंप्रूव नहीं होगा, back pain ज्यादा होगा तो आपको नींद ठीक से नहीं आएगी, एक ये विशेष सर्कल तैयार हो जाता है। तो इसलिए अगर आपकी स्लीप पोजीशन ठीक नहीं है तो आपका पेन एग्रेवेट होगा। इसलिए आपको स्लीप की जो है पोजीशन उसको ध्यान से समझने की जरूरत है। इट इज ऑलवेज बेटर कि आपको साइड पर सोने, सोना चाहिए, जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। तो आपको जो है ना करवट लेके सोना चाहिए और दोनों पांव के बीच में एक पिलो लगाने की जरूरत है। अगर आप दोनों पांव के बीच में एक पिलो लगा के सोते हैं जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है, तो वास्तव में आपका जो स्पाइन है वो न्यूट्रल पोजीशन में आ जाता है एंड जो आपका पेन है वो मिनिमाइज हो जाता है या पेन आपका खत्म हो जाता है। Now what about ice and heat? क्या आपको अगर कमर में दर्द है तो आपको बर्फ की सिकाई करना चाहिए या आपको हीट पैड से सिकाई करना चाहिए? यह बात बिल्कुल सही है कि अगर रेगुलर एप्लीकेशन आप आइस का करते हैं इन द पेनफुल एरियाज जहां के इंफ्लेमेशन है, तो ये वास्तव में जो पेन को है उसको रिड्यूस करने की ताकत रखता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने एक बार आइस से सिकाई कर दी काम हो गया, ये आपको दिन में कई बार करना पड़ेगा, इन ईच टाइम कम से कम 20 मिनट्स करने की जरूरत है। तो इन द इनिशियल फेज जब इंफ्लेमेशन ज्यादा और पेन ज्यादा है तो आइस से जो सिकाई है ये सबसे ज्यादा हेल्प करती है। तो आपको दिन में कई बार करने की जरूरत है एंड एक बार में कम से कम 20 मिनट करने की जरूरत है। बट आफ्टर फ्यू डेज आपको स्विच करने की जरूरत है टू द हीट। इसके बाद आपको जो सिकाई है वो हीट पैड से करने की जरूरत है। और आप अगर उचित समझते हैं तो जो वार्म बाथ लेते हैं बाथ टब में, जिसमें कि आपकी पूरी बॉडी को हीट मिलती है, वो भी एक रिलैक्सेशन का पार्ट होती है, आप उसको भी अडॉप्ट कर सकते हैं। Now look at the bed rest. सबसे पहली बात यह है कि पहले ऐसा रिकमेंडेशन था एंड आपके दिमाग में भी ये कंसेप्ट है कि बेड रेस्ट ज्यादा करना चाहिए। जहां तक back pain का सवाल है, बेड रेस्ट रिकमेंडेड था एंड शायद बैक रेस्ट बेड रेस्ट आज भी रिकमेंडेड है, लेकिन उसको ध्यान से समझिए। नाउ सभी स्टडीज ने ये प्रूव किया कि अगर आप लंबे समय तक जो लाइंग स्टिल रहते हैं या कि आप लेटे रहते हैं, बेड रेस्ट करते रहते हैं, तो ये आपकी रिकवरी के लिए वर्स्ट थिंग है। ये वास्तव में ये कॉम्प्लिकेशन ज्यादा कर सकती है, आपके पेन को वर्स कर सकती है एंड एक्यूट जो back pain है उसको क्रॉनिक back pain में कन्वर्ट करा सकती है। इसलिए जो बैक, back pain अगर है तो bed rest for a day और टू इट इज फाइन। उसके बाद आपको धीरे-धीरे चलना चाहिए एंड आपको मूवमेंट स्टार्ट करना चाहिए सो दैट ब्लड की सप्लाई आपकी जो मांसपेशियां हैं उनमें ठीक रहें, इन मांसपेशियां वास्तव में स्ट्रेन ना होने पाएं एंड स्टिफ ना होने पाएं। तो इसलिए back pain अगर है तो जो बेड रेस्ट है जस्ट फॉर अ डे और टू, और उसके बाद एक स्मॉल अमाउंट मूवमेंट को जरूर अडॉप्ट करने की जरूरत है। Now look at the good posture. अगर आप झुक के बैठ के काम करते हैं ये प्रॉब्लम है, अगर आपका पुअर पोस्चर है तो back pain आएगा और back pain जाएगा नहीं। तो इसलिए अगर आपकी आदत है कि कीबोर्ड पर आप ऐसा झुक के काम करते हैं तो आपको अपना पोस्चर चेंज करने की जरूरत है, आपको अपराइट बैठने की जरूरत है, दैट्स नंबर वन। शोल्डर्स आपके रिलैक्स होने चाहिए, नंबर टू। आपके जो बॉडी है वो पीछे की तरफ सपोर्टेड रहे in the back of the chair, that helps you out. और आपके जो पांव हैं वो जमीन पर फिक्स होने चाहिए। अगर आप इस तरह का जो पोस्चर मेंटेन करके चलते हैं तो back pain की संभावना कम है। इसके अलावा बीच-बीच में आपको एक पांच मिनट के लिए मूवमेंट भी करने की जरूरत है ताकि, ताकि आपके जो मसल्स हैं वो स्टिफ ना होने पाए और स्ट्रेन ना होने पाए। नाउ ये सब अगर आप काम करते हैं और इसके बाद भी आपका back pain ठीक नहीं हो रहा है, अब क्या करेंगे? अब आपको दवा की जरूरत है। आपको मेडिकल स्टोर पर जाना है तो मेडिकल स्टोर पर आपको कुछ ओटीसी मेडिसिन मिलती हैं जिन्हें कहते हैं ओवर द काउंटर मेडिकेशंस, जिनके लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं होती है। ये पेन किलर्स होते हैं, ये पेन किलर्स बहुत सारे नाम से आते हैं। पैरासिटामॉल आपको मिलेगा, आपको ब्रूफेन या आइबुप्रोफेन जैसी चीजें मिल जाएंगी, आपको एस्पिरिन जैसी जो ना दवा मिल जाएगी, डाइक्लोफेनेक मिल जाएगी। तो ये जो आई मीन एनएसएआईडीज हैं या पेन किलर्स हैं, इनको आप टेम्परेरी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, आपको एसिटामिनोफेन करके गोली मिल सकती है जो भी पेन किलर की श्रेणी में आती हैं, तो इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ये अगर टेम्परेरी पेन है तो इन मेडिसिन से खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपने ओटीसी मेडिसिन ली और इसके बाद भी आपका back pain खत्म नहीं हुआ तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। जब आप डॉक्टर को कंसल्ट करने के लिए जाते हैं तो डॉक्टर्स क्या आपको दवा देते हैं? डॉक्टर्स आपको तीन कैटेगरी की दवाइयां प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। Number one is the NSAID, जैसा मैंने कहा, जैसे एस्प्रिन है, आइबुप्रोफेन है, डाइक्लोफेनेक है, आई मीन पैरासिटामॉल है। ये उस तरह की दवाइयां हैं जो पेन को कम करती हैं, लेकिन ये ब्रेन पर काम नहीं करती और किसी तरह का कोई नशा या नींद लेके नहीं चलती। ये कहलाती है non steroidal anti inflammatory drugs. तो ये ग्रुप की ये दवाइयां हैं जो आपको इस्तेमाल की जा सकती हैं। लेकिन अगर पेन ज्यादा है तो कभी-कभी आपको ओपियाइड्स दिए जाते हैं जो वास्तव में हल्के सा नींद या हल्की सी सेडेशन लेके चलते हैं, क्योंकि उनमें हल्का सा नशा होता है। इसके अलावा कुछ मसल रिलैक्सेशन की मेडिसिन होती हैं जो पेन किलर के साथ जोड़ के दी जाती हैं ताकि मसल रिलैक्स हो जाए और आपका जो पेन है वो खत्म हो जाए। यू विल बी सरप्राइज्ड कि कभी-कभी Back Pain के लिए हम एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन यूज करते हैं। जो मेडिसिन डिप्रेशन में यूज होती हैं वो कभी-कभी हम Back Pain के लिए यूज करते हैं। ऐसा माना जाता है कि एंटी डिप्रेसेंट जो मेडिसिन हैं अगर आप यूज करते हैं तो हमारे ब्रेन के जो केमिकल मैसेंजर्स होते हैं जो वास्तव में पेन सिग्नल को आई मीन परसीव कराने में वो हमारी मदद करते हैं, वो मॉडिफाई होते हैं। अगर वो मॉडिफाई होते हैं तो पेन की इंटेंसिटी वो हमेशा कम महसूस होती है। तो जो एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन हैं वो कभी-कभी Back Pain के लिए यूज किए जाते हैं। इस फैक्ट को आपको समझना चाहिए। नाउ और क्या किया जा सकता है? Look at the hands on therapy. जब हैंड्स ऑन थेरेपी की जब हम बात करते हैं तो हम दो चीजों की बात करते हैं। Number one is the massage, number two is the spinal manipulation. जो मसाज है, ऐसा नहीं है कि आप एक बार मसाज कराएँगे बैक का और पेन गायब हो जाएगा। अगर हम स्टडीज की बात करें जो रिसेंटली पब्लिश हुई हैं, व्हाट दे से, आपको वीकली मसाज कराने की जरूरत है। इन ऑन एन एवरेज ये जो वीकली मसाज है वो 10 सेशंस चाहिए। इसका मतलब है 10 वीक आप हर हफ्ते मसाज कराएँगे तो over a period of time धीरे धीरे आपका जो क्रॉनिक Back Pain है वो खत्म हो जाएगा। ऐसे ही दूसरी जो एक प्रोसेस है which is known as spinal manipulation. जो स्पाइनल मैनिपुलेशन है ये ट्रेंड लाइसेंस्ड स्पेशलिस्ट कराते हैं या जब फिजियोथेरेपिस्ट कराते हैं तो जो स्पाइनल मैनिपुलेशन है उससे भी जो Back Pain है उसमें हेल्प मिलती है। Now look at the physical therapy. जो फिजिकल थेरेपी है वो फिजियोथेरेपिस्ट के सुपरविजन में ही कराने की जरूरत है। कैसे आपको बैठना चाहिए, कैसे आपको खड़े होना चाहिए, कैसे आपको मूव करना चाहिए, ये जो सब पूरी की पूरी चीजें हैं ये फिजियो, जो फिजियोथेरेपिस्ट हैं उनकी मदद से आपको सीखने की जरूरत है। आपको स्पेशलाइज्ड एक्सरसाइजेस सीखने की जरूरत है जिससे आपकी कोर मसल्स हैं या बैक मसल्स हैं वो वास्तव में स्ट्रेंथन हो और आपका जो बैक है उसको एक सपोर्ट मिले। जो स्टडीज हैं अगर हम ध्यान से देखें, व्हाट दे से कि अगर आप एक्सरसाइज करते हैं, अगर आप कोर मसल्स की जो स्ट्रेंथ है उनको इंक्रीज करते हैं, उनकी फ्लेक्सिबिलिटी है उसको बेटर करते हैं, उनको एंड्योरेंस को अगर आप बढ़ाते हैं तो Back Pain धीरे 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 खत्म हो जाता है और उसकी रिकरेंस की जो संभावना है वो बहुत कम हो जाती है। अगर Back Pain फिर भी ठीक नहीं हो रहा है तो there is nerve stimulation is the method जो कभी अप्लाई की जाती है, जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। जो नर्व स्टिमुलेशन या जो नर्व, अ, के लिए जो काम किया जाता है वो दो हैं। Number one the transcutaneous electrical nerve stimulation that is known as TENS, जिसमें पल्स करंट छोटा छोटा सा पास किया जाता है नर्व्स के ऊपर, जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है, और ये पेन को एलिविएट कर देता है। सेकंड वाज द एक्यूपंचर। जो एक्यूपंचर में छोटे छोटे नीडल्स जो है ना पियर्स की जाती हैं, वो वास्तव में नर्व एंडिंग्स पर काम करती हैं एंड आपका जो क्रॉनिक Back Pain है उसको अलग करने में काफी मदद करती हैं। The next one is the talk therapy. जो टॉक थेरेपी है वो वास्तव में कॉग्निटिव, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी है। ये जो थेरेपी है ये आपको साइकोलॉजिकल लेवल पर हेल्प करती है एंड ये आपकी थॉट्स एंड एक्शंस उनको वास्तव में मॉडिफाई करती है एंड इससे आपको जो back pain है उसको ओवरकम करने में आपको काफी मदद मिलती है। ऐसे ही the next therapy is the biofeedback therapy. Biofeedback मैं चाहता हूं कि आप समझें, ये एक स्पेशल मशीन होती है जो आपके ब्रेन को ट्रेन करती है। ये आपके ब्रेन को ट्रेन करती है to control your response to the pain. वास्तव में ये जो थेरेपी है, आपकी जो ब्रीदिंग है, आपकी हार्ट रेट है, आपका ब्लड फ्लो है, आपका मसल टेंशन, इनको सबको जो है मॉडरेट करने की ताकत रखती है। अगर हम स्टडीज को देखें, व्हाट दे सेड वाज कि जो बायोफीडबैक थेरेपी है इन रेजिस्टेंट पेशेंट्स, ये वास्तव में इसकी एफिकेसी 30% पेशेंट्स में ऐसी है which was beyond comprehension. Now look at this spinal injections. अगर मान लीजिए ये सब आपने किया लेकिन आपका दर्द नहीं जा रहा है, तो आपने दवाइयां खा ली, आपने स्पाइनल मैनिपुलेशन करा लिया, आपने टेंस लगा लिया, आपने एक्यूपंचर करा लिया, सब कराने के बावजूद भी पेन आपका नहीं जा रहा है, तो आपको फिर डॉक्टर से बात करने की जरूरत है। अगर ये नहीं जाएगा तो फिर आपको स्पाइन में कभी-कभी इंजेक्शंस लगवाने की जरूरत पड़ती है। ये स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स होते हैं, ये वास्तव में स्पाइनल जो है ना डॉक्टर्स होते हैं जो ये सब काम करते हैं। ये जो इंजेक्शंस हैं इमेज गाइडेंस में या सीटी गाइडेंस में, ये स्पाइन में जहां प्रॉब्लम है वहां पर इंजेक्शंस दिए जाते हैं। अलग-अलग एजेंट्स हैं जिनके जो है आई मीन इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, लेकिन द मोस्ट कॉमन वन जिसके इंजेक्शंस लगाए जाते हैं आर द कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। ये बेसिकली स्टेरॉइड्स होते हैं जिनके इंजेक्शन स्पाइन में दिए जाते हैं सो दैट पेन आपका खत्म हो जाए। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि अगर back pain, back pain persist करता है और नॉर्मल दवाइयों से नहीं जाता है, स्पाइन में इंजेक्शन से भी नहीं जा रहा है, फिजियोथेरेपी से भी नहीं जा रहा है, तो इस प्रॉब्लम के लिए कभी-कभी हमें सर्जन की मदद लेने की जरूरत पड़ती है। एंड अगर इस तरह की प्रॉब्लम होगी तो बैक में सर्जरी की जरूरत पड़ेगी। जो सर्जरी होती है बैक में वो तीन तरह की सर्जरी होती है। Number one is the discectomy. तो जो डिस्क का वो मटेरियल है जो बाहर प्रोट्रूड कर गया है उसको वास्तव में निकाल के अलग किया जाता है। इसका मतलब यह है डिस्क का उतना मटेरियल अलग किया जाएगा। The second one is the laminectomy. जो अगर पेन ज्यादा है तो डिकम्प्रेस करने के लिए लेमिनेक्टमी करके आपको वो प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती है। Number one, number three is the spinal fusion. अगर ऐसा है कि स्पाइन डीस्टेबलाइज लगता है तो उसकी स्टेबिलिटी ठीक करने के लिए स्पाइनल फ्यूजन किया जा सकता है। इसका मतलब यह है कि अगर दवाइयों से, इंजेक्शन से, फिजियोथेरेपी से अगर back pain नहीं जा रहा है तो फिर शायद जो सर्जन है उसकी मदद लेने की जरूरत है। और ऑपरेट अगर होने की जरूरत पड़ेगी तो डिस्सेक्टमी, लेमिनेक्टमी, स्पाइनल फ्यूजन, इन तीन में से किसी एक की जरूरत पड़ सकती है। तो जहां तक back pain का सवाल है, it's a very common problem. जो back pain है वो लाइफस्टाइल से ठीक होगा, लाइफस्टाइल से ठीक नहीं होगा तो मसाज से ठीक होगा, उससे ठीक नहीं होगा तो आई मीन टेंस या एक्यूपंचर से ठीक होगा, उससे ठीक नहीं होगा तो ओटीसी मेडिसिन या प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन से ठीक होगा, और इसके बाद भी अगर ठीक नहीं होता है तो वास्तव में आपको स्पाइन में इंजेक्शंस की जरूरत पड़ेगी और कभी-कभार ऑपरेशन की जरूरत पड़ जाती है। तो कैसे back pain से छुटकारा पाया जाए, इसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है तो इसको जरूर शेयर करें। मैं डॉक्टर वी.के.मिश्रा from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.